भोजपुर जीले में लगतार हर्स फायरिंग की घटना सामने आ रही है रात की अंधेरे में बार बालाओं के साथ जम कर बिना भाय की हतियार का परदर्सन वो हर्स फायरिंग हो रही है इसके बावजूद भी पुलिस मूख दरसक दिखाई देरी हतियार बन लोगों के द्वारा नाइट कर्फू के नियमों की धज्या भी उड़ाई जा रही है ताजा ममला भोजपुर जीले के चरपोखरी थाना छेतर अंतरगत काउप गाउं में घटी है मिली जानकारी का नुसार चरपोखरी थाना छेतर अंतरगत काउप गाउं में अग्याव थाना छेतर अंतरगत नरायनपुर गाउं से बरात आई हुई थी। काउप गाउनिवासी रूसा सिंग के बेटी की बरात आई हुई थी। इसी दर्मियान बरातियों के दवारा साधी समारों में नाच का प्रोग्राम आईवजन किया गया था। साधी समारों के द देखने आया हुआ था तभी हर्स फारी के दर्मियान नाच देख रहे दो मासूम गोली का सिकार हो गये इस सब्सक्राइब गंभी रुप से घायल हो गये गोली लगते ही दोनों बच्चे खून से लहुलुहान होकर घटना स्थल पर गिर पड़े लगने के बाद बारात में लोक बीच में अफ्रात तफरीक का महोल कायम हो गया आनन फानन में परजनों द्वारा गोली लगने से दोनों घायल बच्चों को इलाज है तू आरस अधरस्पताल लाया गया जहां एक बच्चा के स्थिति को नाजु देखते हुए पटना रेफर कर दिया गया वहीं दू पू को पेट में गोली लगी हुए जबकि गुड्डू को दाहीने जांग में गोली लगी हुई है फारिंग कर रहा इवक घटना स्थल से भागने का कोशिस किया लेकिन गरमिनों ने खदेड कर पकड़ लिया और जम कर पिटाई कर घायल कर दिया सूत्रों ने बताया कि फ फारिंग कर आरोपी को कबजे में लेकर इलाज हेतु चर्फोकरी पीएसी लाया गया जहां ही वह का इलाज चल रहा है वहरहाल पुलिस घटना के तफसीश में जूटी हुई है काउप मे अच्छा के करा हई या रही साधी या रोसा पूरा नाम उंकर कजया रहा रोसान बेटी क्वान है तो यह बच्चन सब गोली कहा लागे वहीं है नाची देखे में किसाधी मुझा वहाल देस्ट्गय नाची ऑप लिया कि के टियो जरी पहले हैOM आधा जोड़ों ना होला हो पुड़ा दूख कि अभा दूख तो पुरा वी जा गोली वी चला तरहां फैरिंग होती रहा ना फैरिंग होती है ना ध्याद भीड़ेंग भी भाल रूसा बोले लोने जगराएं साधी होती रहा है राउड नाम कापड़ी आप बच्चा के कि ठारे हुए थे प्रोग्राम शायद था उसी में जहरा जंजक में गुली चलने की बाद सामने आई है इसमें दो बालक जक्मिया जिसे परजन इलाजे तो पटना ले गया है आगे जांच करवाई की जा रही है